प्रभु राम देव भगवान, अल्लाह खुदा, ईश आदि नाम एक ही शक्ति के हैं। वो कैसा है, कहां है, कैसे मिलता है, किसने देखा है? ये प्रश्नवाचक चिन्ह पूर्ण रूप से हटाने के लिए अवश्य सुनिए Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के अमृत वचन, सर्व पवित्र धर्मों के पवित्र शास्त्रों के आधार पर।
कहते पशु पक्षी भी नंगे घूमते, फिर उनसे पहले तो उनकी मुक्ति हो जाएगी जो जन्म से नंगे रहते हैं। नहीं, परमात्मा ने बुद्धि दी है, अपना जैसा उचित है वैसा कपड़ा ढक के और अपनी भक्ति करो। इंसान में कुछ शिष्टाचार होता है, उसको अपना कर रहो, सभ्यता से रहें। अब क्या बताते हैं, वेद पुराणी कथा कहानी पढ़ पढ़ भूले अर्थ न खुले। वेद पुराणों को पढ़ा, कथा कहानी सुना दी, उनमें वास्तविकता क्या अर्थ है, क्या उसका सारांश बनता है, ये उनसे खुले नहीं, निर्णय नहीं कर सके, जिस कारण से इन्होंने सत साधना ना करके और ड्रामा शुरू कर दिया। फिर क्या बताते हैं, बैरागी सन्यासी सेवड़े ये तन पर छार लगावे हैं, पांचों नार पच्चीसों लड़के धुंधुधार मचावे हैं, कंठी माला और मृगछाला ये सिर पे जटा रखावे हैं, ढोलक ताल झालरी पीटे फिर ताना री री गावे हैं। कहती है भक्ति है। बैरागी सन्यासी सेवड़े एक राख लपेट के घूम रहे हैं, और फिर अंदर उनका कितना ज्यों का त्यों क्रोध और सभी बीमारी ज्यों की त्यों जमा है। जैसे सन्यास ले लिया, घर छोड़ दिया, बैरागी हो गए। किस लिए हो गए कि एक पत्नी को त्याग दिया, गृहस्थ त्याग दिया कि ये मेरी भक्ति में बाधक है और मैं जंगल में बैठ कर भक्ति करूंगा। परमात्मा कहते एक नारी त्याग दीनी, ये पांच नारी गैल वे, पाया ना द्वारा मुक्ति का सुखदेव करी बहु सैल वे।
एक औरत को त्याग कर आप जंगल में बैठ गए, उस भक्ति बाधा जानकर। परमात्मा कहते हैं आपके अंदर ये पांच नारी और हैं जो भक्ति बाधक हैं, काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार। इन पांचों को त्याग से घर में रह ले। फिर घरवाली नारी इतनी बाधक नहीं है जितनी ये तेरी बीमारी बाधक है जो आपके अंदर जमा है। एक नारी त्याग दीनी पांच नारी गैल वे, पाया न द्वारा मुक्ति का सुखदेव करी बहु सैल वे। ओए होए। कहते सुखदेव जैसा वैरागी तो नहीं हो सकता, माँ के गर्भ से निकलकर भाग गया था उठ के, और जब तक सतगुरु नहीं मिले उसने पता नहीं कहाँ कहाँ तक भटका था, स्वर्ग में भी चला जाता था, उसका मोक्ष नहीं था। मोक्ष नहीं हुआ तो सतगुरु के बिना, पूर्ण संत के बिना ये बीमारी कटे नहीं जो जन्म और मरण की। बैरागी सन्यासी सेवड़े तन पर छार लगावे हैं, पांचों नार पच्चीसों लड़के धूं धूं दार मचावे हैं। पांचों नारी अब काम क्रोध मोह लोभ अहंकार न्यो के न्यो जमा तुम्हारे अंदर। कंठी माला और मृगछाला सिर पे जटा रखावे हैं, ढोलक ताल झालरी पीटे ये तो नारी री गावे हैं। <laughs> ये माता का जागरण करेंगे या बेंजू बेंजू बांध कर फिर गीत गावेंगे, शब्द गावेंगे, ये कोई भक्ति है? अपने आत्मा हमने भक्ति का पता ही नहीं था। अब जैसे ये दास शुरू प्रारंभ में जब भक्ति मार्ग पर लगा तो इस यथार्थ भक्ति का प्रकाश नहीं था गरीबदास जी के पंथ में। वाणी शब्द वो बहुत गाया करते थे, और जहाँ भी गाने ये सत्संग का आयोजन होता था तो वहाँ पांच चार अच्छे चुने हुए गायक लाए जाते थे जिनकी आवाज़ सुरीली हो। तो फिर पहले एक शुरू होता था, फिर कहते थे ना भाई ये तू सुना, आपकी आवाज़ कुछ बहुत बढ़िया है, फिर उसको लगाते। अरे भले आदमियों, अब अकल काम अब करे जो भगवान ने दया बख्शी। अब जैसे किसी ने किसी को जाकर बता दिया कि भाई तेरे घर में चोरी होगी, अब जब सामने वाले ने भांग नहीं पी रखी होगी, शराब नहीं पी रखी होगी, तो एकदम चिंतित होगा और तुरंत या तो घर की तरफ चल लेगा और जाके उसको देखेगा वह कितना नुकसान हो गया। और जय उसने शराब पी रखी होगी तो वो क्या कहेगा कि अभी फिर बता क्या कहा।
और दूसरा उसे कैसा शराबी है, वो ने क्या बताऊं क्या क्या, आपके चोरी हो गई। हाँ कहा यो बहुत बढ़िया बोला भाई, इसकी आवाज बड़ी सुरीली है, आपके चोरी हो गई। और फिर वो भी कहता आपके चोरी हो गई। तो वो दोनों शराबी हैं। तो अब जैसे जब दास देखा करता था, वो भी गा रहे हैं कि अनमोल जीवन तुम्हारा नष्ट हो रहा है, परमात्मा की वाणी गा रहे हैं, सतनाम बिना और सतगुरु बिना मोक्ष नहीं। सुनने वाले भी गेल गा रहे हैं, गुरु बिना मोक्ष नहीं, सतनाम बिना मुक्ति नहीं, और सतनाम किसी के पास नहीं। वो तो ऐसे हैं जैसे एक बार किसी ने कोई तोता पकड़ दिया, तोता, उस तोते को बेचने जा रहा था पिंजरे में लेकर। एक भक्त संत साधु मिला, उसने देखा कि ये पक्षी जंगल में घूमने वाला है और ये कैद हो गया। तोते की आयु बहुत लंबी होती है, मनुष्य से भी ज्यादा होती है, और ये सारी उम्र कैद रहेगा, क्यों ना इसको मुक्त करा दूं। उसने उस बेचने, तोता बेचने वाले से पूछा भी इसका मूल्य बता, कितने में बेचता। उसने कहा पांच रुपये लूंगा पिंजरे समेत। अगले भाई पांच रुपये ले और दे दे। अब उस तोते को लेकर वो महात्मा घर ले आया अपने कुटिया में, और उससे कहा कि भाई तोता तू कैसे फंसा बच्चा। तोते ने बताया जी शिकारी आया था, उसने जंगल में दाने डाल दिए, जाल बिछा रखा था, मैंने देखा नहीं, मैं लालच में आकर वो दाने खाने के लिए आ गया और मैं फंस गया। तो गुरुजी उस संत ने कहा कि भाई यदि मैं तुझे छोड़ दूं तो फिर तो ये गलती नहीं करेगा। अगना जी कभी नहीं, कत्ते नहीं करूं। तो सुन ले, तैं भी सुन ले, और आप वहां जाकर सारे तेरे साथियों ने भी बता दिए क्या के लिए एक मूल मंत्र बताता हूं। अब बताओ भाई, पारधी आवेगा शिकारी, जाल डालेगा, दाने डालेगा, हम दाने नहीं खाएंगे तो फंसेंगे नहीं। बोला जी ठीक है। उसको दस बीस दिन खूब वो रटवा दिया, तोता ठीक बोलने लग गया। अब जा भाई, जाते ही सब ने सिखा दिया। कहा जी जाते सब ने सिखाऊंगा। अब तोता छोड़ दिया और साथी रिश्तेदार इकट्ठे हुए भी कैसे बचा कि एक साधु संत ने दया कर दी भाई मेरे पे, और एक मुझे अजब फार्मूला दे दिया, आगे आपा फिर मार खावांगे नहीं। एक ऐसी मूल मंत्र बताया, तुम भी सुन लो। शिकारी आवेगा और दाने डालेगा, जाल बिछावेगा, हम दाने नहीं खाएंगे तो हम फंसेंगे नहीं। हाँ भाई, रोज आरती करें वृक्ष पर बैठ के, सारे शाम और दिन में ये घोट लिया, उन्हें गायत्री मंत्र बना लिया।
एक दिन शिकारी वहां पहुंचा, उसने देखा तोते तो भाई किसी ने शिक्षा दे दी इनको, ये तो बोल रहे हैं कि शिकारी आवेगा, दाने डालेगा, जाल बिछावेगा, हम खाओगे नहीं तो हम फंसेंगे नहीं। उसने सोचा यहाँ कोई फायदा नहीं मेरा आने का, चल दूसरे साइड में जाता हूँ। फिर भी सोचा चल इतनी दूर आया हूँ, कोई एक आधा ना समझ फंस भी सकता है, इतने रोटी राटी खाऊं, इतना जाल बिछा के देख लेता हूँ। उसने दाने डालकर जाल बिछा के बैठ गया एक लो वृक्ष के नीचे। इतने में जब वो देखा उन तोतों ने अच्छे पड़े हैं मोटे मोटे दाने खाने के, तो सबसे पहले वो आया जो उन्हें शिक्षा दी था, अब भूख लग रही है चलो भाई आ गया माल। और फटाफट वहां पहुंच गए और सारे देखा देखी उसके चेले भी उसके अंदर जाल में। उस शिकारी ने सोचा है तो मूर्ख है, बांडे बांडे थे न ज्ञान कुछ नहीं। उन्होंने पकड़ के जाल खींच ली सारे जाल के अंदर। अब जाल में बंद हो रहे हैं तब भी वो यही गीत गा रहे हैं, पर दिया होगा जाल डालेगा, हम दाने नहीं खाओगे तो हम फंसेंगे नहीं। <laughs> अब वो शिकारी उस जाल को उठा के कंधे पर डालकर चल पड़ा पीछे। वो अब सारे तोते पीछे फिर भी यही गीत गा रहे हैं, शिकारी आवेगा जाल डालेगा और दाने डालेंगे, दाने नहीं खाएंगे तो फंसेंगे नहीं। अब उधर से वो रास्ते में शिकारी को वो गुरु फिर मिल गया, वो संत। उसने देखा ये गायत्री मंत्र तो मेरा ला पढ़ रहे हैं, ये क्यों चक्कर पड़ा भाई सारा। उसने देखा को हो ये तो बेटी के बाप गांव गांव थे, इस बार असर नहीं करा इन्होंने। अब उस, उस संत ने ऐसे ताली बजाई, क्योंकि जब वो तोता घना बोला करता, जब वो पकड़ रखा था पिंजरे में और उस, उसको सिखाया करता था, वो डटा नहीं डटा था। जब उसने ताली बजाकर वो क्या करता वो गुरुजी, तो उसने वो ताली ऐसे थैली बजाई, उसने देखा वो कोड वर्ड, आगे तो गुरुजी खड़े हैं। उसने देखा सचमुच, तो गुरुजी ने कहा ऐसे संकेत किया कि ऐसे कर लो, मुर्दे जैसा स्वरूप बना लो। तो उस तोते ने आंखें पलट ली जैसे मर गया। तो चेले भी देखम देखा करें थे जैसे वो करे, तो सारा ने ऐसे कर लिया। अब शिकारी ने सोचा है तो सारे मर गए भाई बेटी के बाप। तो उसने सारे पटक दिए उड़े, भाई क्यों बोझ मरता जाऊं इतनी दूरी, तो सारे इनकी तो आंखें पलट गई। शिकारी चला गया। जब गुरुजी आए निकम्यो, ये बातें कहने सुनने की नहीं, ये कर पाड़न की है। तो पुण्यात्मा दास भेजा आपको संकेत बता रहा है कि गीत गान के नहीं, यू काम करने का है।
बैरागी संन्यासी सेवड़े तन पर छार लगावे हैं, पांचों नार पच्चीसों लड़के ये धुंधुधार मचावे हैं। कंठी माला और मृगछाला सिर पे जटा रखावे हैं, और ढोलक ताल झालरी पीटो नारी री गावे हैं। तन के योगी मन के भोगी गुल्लर पेट पड़ावे हैं, गुज बीरज का मरम न जाना ये भद्दर भेख बनावे हैं। करवा और कोपी न लिए जो बनखंड गुफा बनावे हैं, खुदा कुत्ती घट में दूती फिर गृह द्वार आवे हैं। अब क्या बताते हैं कि घर त्याग कर जंगल में जाकर बैठ गए। देखो, परमात्मा के लिए हम भटक रहे हैं, हम रह नहीं सकते जब तक मालिक नहीं मिलेगा। हमारी ये प्यास बुझ नहीं सकती, क्योंकि हम ऐसे सुख स्थान को छोड़कर इस कंगाल लोक में आ गए, यहाँ कोई वस्तु पूरी नहीं है। तो उसके लिए हम युगों से भटक रहे हैं, लेकिन साधना ठीक ना मिलने से हमारे वो बलिदान भी व्यर्थ गए। घर छोड़ना कोई छोटी बात नहीं है, बच्चों को त्यागना, लेकिन परमात्मा के लिए और प्रेरणा पाकर किसी संत साधु से घर भी त्याग दिया। अब जंगल में जाकर बैठ गया। अब बैठ तो गया, लेकिन भूख लगेगी, एक दिन रोक लेगा भूख न, दो दिन रोक लेगा, फिर कहाँ आना पड़ेगा, गृहस्थी के द्वार पर आना पड़ेगा और रोटी उससे भिक्षा लेकर फिर जंगल में जाएगा, वहां खावेगा, फिर सर्दी लगेगी, कुटिया बनावेगा वर्षा से बचने के लिए, क्योंकि वैसे भक्ति हो नहीं सकती। कभी ओले गिर जा और कभी धूप सतावे, कभी वर्षा में भीग जा, तो उसके लिए एक झोपड़ी भी डालनी पड़ी। रोटी खाने के लिए कोई थोड़े बहुत पात्र भी इकट्ठे करने पड़े, कोई गिलास कटोरा थाली। तो परमात्मा कहते हैं कि डेरे डंडे खुश रहो ये खुसरे लेने मोक्ष, दरु पर लाद पार हो गए फिर गृहस्थी में क्या दोष। केले की कोपीन है जो, केले की कोपीन है जो फूल पान फल खाही, नर का मुख नहीं देखते जो बस्ती निकट ना जाही। वो जंगल के रोज हैं जो मनुष्यों बिद के जाही, निस्तिन फरो उजाड़ मैनू परमात्मा पावे नाही। कहते वो तो जंगल के रोज है नील गाय, आदमियां देख को भाग जाओ जंगल में, अकम बस्ती के निकट नहीं जाते, फूल पत्ते खाकर गुजारा करते हैं और तन पर केवल केले की कोपीन यानी केले के पत्ते को गुप्तांग पर रखते हैं। इतने बैरागी हैं। परमात्मा कहते हैं भक्ति यदि सच्चा नाम, सतनाम और सारनाम कंप्लीट कोर्स नहीं मिला तो कितना आडंबर कर ले, मोक्ष नहीं। और मोक्ष के लिए परमात्मा ने उदाहरण दिया कि स्वयं एक झोपड़ी बनाकर रहे, एक गृहस्थ आचार निर्वाह करके दिखाया कि परमात्मा ऐसे मिलेगा। अपना समय पर जो मालिक देता उसमें विश्वास करो, भक्ति करो और अपने जहां सुविधाजनक है उसमें रहो एज एज it is. अब इन बाहर जाने के बाद आप देखते हो इनमें भांग पीण की बीमारी लग गए साधु संतों में। क्यों लगती है? क्योंकि घर त्याग कर चले गए भगवान के लिए प्रेरणा पा करके। अब जो गुरुजी हैं उनको मालूम है कि नया नया आया है, पाँच दस महीने दो महीने में इसको घर की याद सतावेगी, इसलिए उसको आदि कर देते हैं सुल्फा पैण की, भांग पैण का, कि यू यहाँ पड़ा रहेगा तेरे पास ना तू भाग ना जा। और भांग पी के भक्ति हुआ करे दे, बकवादों के काम है ये। अन्यों को साधु संत तन्यू पिया करें, जहर पी लो ना साधु संत, अगर ये भांगे पीने ते काम चल रहे थे बकवास करें। अब परमात्मा से प्राप्त ज्ञान को कैसे बताते हैं? मैं तो दे दी है बाल में बैरे नू, मैं तो दे दिए बाल में बैरे नू, मैं तो दे दी है बाल में बैरे नू, मैं तो दे दिए बाल में बैरे नू। अब ये आत्मा रो रही है, गरीबदास साहब जी उसको कैसे चित्रार्थ कर रहे हैं। ये आत्मा अब रो रही है कि इस मन के साथ मेरा संयोग जोड़ दिया जो केवल उल्टे काम में प्रसन्न रहता है और सही काम में ये दिक्कत पैदा करता है। अब जैसे आप फिल्म देखते थे पहले, अब तक नहीं देखते, फिल्म देखते थे तो तीन तीन घंटे तक बैठे रहने आंख पाड़े, और पहले वीसीआर ला कर तीन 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 फिल्म नौ नौ घंटे सारी सारी रात देखे जाते, नो ऑब्जेक्शन। क्यों मन तो बकवास चाह है कि ये कर्म फोड़ ले किसी तरह अपना टाइम पास करके मनुष्य जीवन का और निकल जाए कि इसमें तो फिर देखो इसने गधा कुत्ता बना के छोड़ देगा। तो यहाँ आत्मा कहती है कि ये और भक्ति करे, मन यूं चाह है भक्ति करे तो नकली करे। आप देखते हो दास भी जाया करता, देखा करता था, जाता भी था कि जहां हम जाते थे, सालासर जाते थे या कहीं और देखा करते थे, तो भगत श्रद्धालु पेट पलनियां चलकर जाते थे। अब कावड़ लेने जाते हैं, पैरों में छाले गिर जाते हैं, कितने कठिन प्रयत्न करते हैं परमात्मा के लिए। अब साधना ठीक ना होने से तो, तो पाप इकट्ठे करे सारे।
और अब इसको सत भक्ति जब मिलती है तो एक मंत्र की माला करण में इसका मन कटे है, मन का न सोचा फिर देखूंगा फिर देखूंगा, और वह डले डोन में कती ना नो कहा फिर जाऊंगा। तो उल्टे काम इस पर कितने करवा लो, अच्छे काम में यो उल्टा चले। सत साधना जब इसको मिलती है तो आनाकानी करता है। अब पहले आपको जो ज्ञान प्राप्त था, कोई सोमवार का व्रत रखता था और उसको कोई कह दे कि शुक्रवार का बहुत बढ़िया व्रत हो, वो भी साथ कर लेता शुरू। और अब कोई ये कहे कि ये सब बकवाद छोड़ दो, देखो ये प्रमाण गीता वेद पुराणों में और परमात्मा के बताए ज्ञान में, और ये साधना कर रहे, नो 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 नो, ये थोड़ा वाक है, तुरंत नाट जाएगा, दूसरी बात सुनता नहीं। तो क्या कहते हैं, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू। आत्मा कह रही है कि मैं तो इस मन के साथ जोड़ दी, और मन काल है, काल का एजेंट है, और आत्मा परमात्मा का अंश है। मैं तो दे दी है बालम बैरे नू, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू। संसारी दी गल्लां चिन्ह, ये नहीं बूझे शब्द जो गहरे नू। संसारी दी गल्लां चिन्ह, नहीं बूझे शब्द जो गहरे नू। मुर्दों से ती प्रीत लगावे न जाने सतगुरु मेरे नू। मैं तो दे दी है बालम बैरे नू, मैं तो दे दिए बालम बैरे नू। श्वेत छतर सिर मुकुट बिराजे, देखत ना उस चेहरे नू। गरीबदास जी कह रहे हैं मैं देख रहा हूं भगवान को, सिर पर मुकुट है, श्वेत छत्र है दाता के ऊपर। श्वेत छतर सिर मुकुट विराजे, देखत ना उस चेहरे नू। ऊंची थड़ियां ये खेती बोवे, भूल गए निज डेरे नू। ऊंची थड़ियां खेती बोवे, ये भूल गए निज डेरे नू। मैं तो दे दी, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू।
ये संसार समझदा नाही, कहंदा श्याम दोपहरे नू। ये संसार समझदा नाही, कहंदा श्याम दोपहरे नू। गरीब दास ये वक्त जात है, रोवोगे इस पैरे नू। गरीब दास ये वक्त जात है, रोवोगे इस पैरे नू। मैं तो दे दी, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू। एक भगत बता रहा था, जैसे ये कहते हैं ना, संसारी दी गल्लां चिन्ह ना बुझे शब्द जो गहरे नू, यानी गूढ़ ज्ञान को सुनना भी पसंद नहीं कर रहा। और आम आदमी कोई कह दे उसने मान ले, और कोई कह दे चल सालासर चलेंगे, एक चल भाई कब चलना है, और कोई कह दे वैष्णो देवी चलेगा, कहाँ तैयार चलेंगे, <laughs> वहां टिंडे लेने जाओगा बता। कोई विचार नहीं करते। और जब ज्ञान बताते हैं कि ये नहीं देखो ये प्रमाण है, ये दास छह छह प्रमाण देता है एक पॉइंट को क्लियर करने के लिए, और इतना देखकर भी जो नहीं मानते तो वो मन से, मन के प्रेशर के अंदर है। उसी इसीलिए परमात्मा हमें बताना चाहते हैं कि मैं तो दे दी बालम बहरे नू। अब जैसे एक भगत बता रहा था कि मैं अपने साथी ने, घना मित्र था मेरा, जब ये सत्संग मैंने सुना, ज्ञान लिया, नाम लिया, मैं सत्संग में आने लगा, तो मैंने उसको कहा कि अभी सत्संग में चलेगा मेरे साथ, कि अब फिर देखूंगा, अब टाइम को नहीं, अब समय नहीं है, फिर देखूंगा। नाट सका नहीं था क्यों, दोस्ती थी। तो इतने में मैं थोड़ा सा आगे चला, चलो भाई फिर बताएंगे इसको। थोड़ी सी दूरी पर कोई एक कोई अन्य को कह रहा था कि उस गांव में रागनी कंपटीशन होगा। वो मेरा मित्र उनके पास जाके खड़ा खड़ा हो गया, अरे कौन से गांव में कहाँ है बताइए। <laughs> रात में वहां धक्के खाने चला गया और तीन दिन में आया वो रागनी कंपटीशन सुनने के लिए। वह तो फट दे स्वीकार कर ली, मैंने बताया उसके लिए समय नहीं था। एक भगत था, वो बता रहा था कि एक, एक उपदेशी ले लिया उसने, और उसने फिर अपने मित्र को समझाना, ये प्रत्येक की कर्तव्य बनता है कि मैं अपने मित्र को, अपने जो भी जो मेरी बात को सुन सकता उसको समझाऊं।
तो उसके पास जाके कहने लगा कि भाई सत्संग में चलो, ज्ञान समझाया काफी। तो वो कहने लगा भाई मेरे पास टाइम नहीं, फिर देखूंगा। चलो फिर दोस्त कुछ दिन के बाद वो फिर गया, जब सत्संग नेक्स्ट समय आया सत्संग का निकट सी, तो उसने कहा भी चलोगे सत्संग में? उसने कहा भी मुझे फुर्सत नहीं, फिर देखूंगा। फुर्सत माने समय नहीं, देसी भाषा में फुर्सत कहे। उसने दो चार बार कहा, क्योंकि फर्ज बनता है प्रत्येक व्यक्ति का जब ज्ञान समझ में आ जा रह रह कर समझावे। तो बार बार कहता रहा अभी तू घना पीछे मत पड़े, मुझे अभी फुर्सत नहीं है, थोड़ा सा बच्चे सियाने हो जा और फिर मैं तेरे साथ चला करूंगा। अब कुछ दिनों के बाद उसकी हार्ट अटैक से मृत्यु होगी। मित्र था, उस शोक में जाना गया, उसका जो अर्थी लेकर अंतिम संस्कार करने के लिए जा रहे थे। लोग बोल रहे थे राम नाम सत्य है, सत्य बोले गत है। और वो कह रहा था आज भाई ने फुर्सत है। और कह रहे थे राम नाम सत्य है, वो कह रहा था आज भाई ने फुर्सत है। तो दूसरे उसके और व्यक्ति कह रहे थे तू ठीक बोल, के कहें के सोचेंगे ये घर के, हक मैं ठीक का बोलूँ हूँ। तो पुण्यात्माओं, तो यहाँ क्या बता रहे हैं कि संसारी दी गल्ला चिन्ह नहीं बूझे शब्द जो गहरे नो, ये मुर्दों से ती प्रीत लगावे न जाने सतगुरु मेरे। अब मुर्दों से ती प्रीत कैसे लगावे कि बाबा था गांव में रहता था, मर गया, उसकी समाधि बना दी, सारा गांव माथा टेकेवा, वो खाक देगा। अब अब जैसे कोई वैद्य है, कोई डॉक्टर था और अच्छा जानकार वैद्य था, नाड़ी पकड़ के रोग बता देता था, दवाई जानता था, दे दिया, ठीक हो गया। और अब वो मर गया, मरने के बाद उसकी समाधि बना दी, उड़े मूर्ति भी बना लो उसकी, और फिर वहां उससे माथा टेकने जा और दवाई लेने जा, वो खाक दवाई देगा। ऐसा ही वैद्य खोजना पड़ेगा जैसा वो था। और वो वैद्य आज सतलोक आश्रम बरवाला जिला हिसार में है, इस पृथ्वी पर नहीं है। अब क्या बताते हैं, श्वेत छतर सिर मुकुट विराजे, देखत ना उस चेहरे नो। श्वेत छतर सिर मुकुट विराजे, देखत ना उस चेहरे नो। ये ऊंची थड़ियां खेती बोवे, भूल गए नज डेरे। पहले।
वर्षा के ऊपर निर्भर होता था सारा खेती किसानी। जब ये वाणी बोली थी परमात्मा के बच्चे गरीबदास जी ने, अब उस समय कह रहे थे कि जिसके पास डहर खेत हो, डहर होता है नीचे का झील का खेत, ऊंचे स्थानों पर वर्षा हुआ जल भी वहां आ जाता है उस नीचे के स्थानों में। और डहर एक उपजाऊ जमीन होता है। थलियों पर तो मनमाना किले में ओवे पांच मन गेहूं बाजरा मुश्किल से जब वर्षा हो जाता है वो भी, और नीचे हो जा पचास मन किले में साठ मन। तो परमात्मा कह रहे हैं कि जिन साधनाओं को आप कर रहे हो और जिन देवताओं को, जिन भगवानों को आप इष्ट मान के पूज रहे हो, ऐसा कर रहे हो जैसे ऊंची थलियों पर खेती बो के तुम धनी बनन की इंतजार कर रहे हो, कोशिश कर रहे हो। और ये जो हम साधना बताते हैं, हम जो कबीर भगवान बताते हैं, ये समझ लो डहर है आपका, डहर वो उपजाऊ जमीन है। एक मन गेहूं डालोगे तो सत्तर मन देगा आपने। श्वेत छतर सिर मुकुट बिराजे, देखत ना उस चेहरे नु, ये ऊंची थलियां खेती बोवे भूल गए निज डेरे नु। ये संसार समझदा नाही, कहंदा श्याम दोपहरे नु। अपने आत्माओं देखो हमारे साथ कैसा कैसा हमारे साथ बना हुआ है। अब जैसे कोई रिलेटिव है, रिश्तेदार है, और कोर्ट में चला गया, कचहरियों में आगे रिश्तेदार मिल गया, तो हम क्या करते हैं, हेलो और ठीक हो, हाथ मिलाओगे, हाँ जी ठीक ठाक सब ठीक है। <laughs> कचहरियों में ठीक ठाक का कोई ऐसे का काम नहीं, दोनों दुखी। कचहरियों में गया आदमी ठीक हो सकता है क्या? सताया हुआ या किसी ने सताया होगा, सौ चिंताएं होती हैं, आज पता नहीं गवाही की तारीख है, आज फलानी तारीख है, पता नहीं क्या होगा। परमात्मा कहते हैं आपने तो काल की भांग पी रखी है। जैसे कोई रिश्तेदार मेडिकल में कोई बच्चा बालक बीमार है, मिलने जाते हैं रिश्तेदार, हाथ मिलाओगे और ठीक ठाक, हाँ पर ठीक है सब, बाकी हो बालक का तकलीफ घड़ी है, फिर खाक ठीक है, <laughs> लड़का मरण हो रहा बोला वो और तो ठीक ठाक है। तो यहाँ परमात्मा कहते हैं तुम इस ठीक ठाक को समझ नहीं सके, ये ठीक क्या है यहाँ पर। अब क्या बताते हैं, जैसे एक शराब पिए पड़ा था दोपहरी में, गर्मियों का मौसम और पसीना पसीना रेत में पड़ा, और उसको कोई कह रहा है कि उठ भाई तुझे वहां वृक्ष के नीचे बैठा देता हूं, वो कहता है छोड़ दे मौज हो रही है। <laughs> तो ये हालत हमारी इस काल के लोक में, छत्तीस समस्या हमारे सामने, रात में लाओ जो ठीक ठाक है, खाक ठीक ठाक है यहाँ पर। तो कहते हैं ये संसार समझदा नाही, कहंदा श्याम दोपहर नू।
जलती धूप ने नोगे मौज हो रही है, कति ठंडी हवा चल है। ये संसार समझदा नहीं, कहंदा श्याम दोपहरे, दोपहर की आग में नौकर सीलक सी है। गरीब दास ये वक्त जात है, रोगे इस पैरे। कि याद कर कर रोया करोगे इस मनुष्य जीवन से हाथ तो चलेगा गलत साधना करके या बगैर साधना के। जैसे कुत्ता रोया कर रात में उसका एहसास होता है कि मेरे से गलती बन गई। मैं तो दे दी है बालम याणे नू, मैं तो दे दी है बालम याणे नू, मैं तो दे दी याणे नू, मैं तो दे दी है बालम याणे नू। गीता और भागवत पढ़े नहीं बूझे शब्द ठिकाने नू। गीता और भागवत पढ़े नहीं बूझे शब्द ठिकाने नू। मन मथुरा दिल द्वारका नगरी, क्या फिर बरसाने नू। मैं तो दे दी, मैं तो दे दी है बालम याणे नू। मैं तो जब फुरमान धनी का आवे, को राखे घर जाने नू। जब फुरमान धनी का आवे, कौन राखे घर जाने नू। जा सतगुरु का शरणा लीजे, मेटे जम तल बाणे नू। मैं तो दे दी, मैं तो दे दी है बालम याणे नू, मैं तो दे दी है बालम याणे नू। उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, फिरदा दाने दाने नू। उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, फिरदा दाने दाने नू। सर्व कला सतगुरु साहेब की, हरि आए हरि आने नू। सर्व कला सतगुरु साहेब की, हरि आए हरि आने नू। मैं तो दे दी है बालम याणे नू, मैं तो दे दी है बालम याणे नू। जम किंकर का राज कठिन है, ना वो छोड़े राजा राणे नू। जम किंकर का राज कठिन है, नहीं छोड़े राजा राणे नू। या दुनिया दा जीवन झूठा तुम भूल गए मर जाने नू। या दुनिया दा जीवन झूठा भूल गए मर जाने नू। मैं तो दे दी।
याणे नो मत दे दी है बालम याणे नो। सील संतोष विवेक विचारो, दूर करो जुलमाणे नु। सील संतोष विवेक विचारो, दूर करो जुलमाणे नु। ज्ञान दराज ध्यान दी तुरिया, कोई जाने पान रसाणे नु। मैं तो दे दी है बालम याणे नु, मैं तो दे दी है बालम याणे नु, मैं तो दे दी। महल कपाट सतगुरु ने खोले, अमी महारस खाने नु। महल कपाट सतगुरु ने खोले, अमी महारस खाने नु। गरीब दास सुन भंवर उड़ावे, गगन मंडल रम जाने नु। मैं तो दे दी है बालम याणे नु, मैं तो दे दी है बालम याणे नु। अब क्या बता रहे हैं गरीबदास जी? गीता और भागवत पढ़े ना बूझे शब्द ठिकाने नु। गीता पढ़ते हैं, भागवत की सात सात दिन कथा सुनते हैं, और उसमें क्या कथा है, शर्म आवा मनी और बड़े रुचि से पढ़ा करते थे। ऐसी बेहुदी बातें उसमें लिखी हुई हैं। सभ्य समाज में पढ़ कर सुनाने में भी उसमें करेक्टरहीनता, चरित्रहीनता आती है। और उसने पढ़े, कहते गीता पढ़े और गीता में ज्ञान क्या लिखा है कह खे का नहीं पता। गीता और भागवत पढ़े नहीं बूझ शब्द ठिकाने नु, यानी ठीक जो सत्य ज्ञान है उस मंत्र को ये नहीं पूछ रहे हैं। अब क्या बताते हैं, जब फुरमान धनी का आवे को रख घर जाने नु, और जा सतगुरु का शरणा ले लो जो मेटे जम तल बाणे नु, मैं तो दे दी। अब क्या बताते हैं कि जब तुम्हारा समय पूरा होगा मनुष्य जीवन, अब यम के दूत आपको लेने के लिए आएंगे। आप चाहे शिव के पुजारी हो, चाहे विष्णु के, चाहे माता दुर्गा और किसी के भी, चाहे ब्रह्म के और चाहे पर ब्रह्म के, आपको कोई नहीं रोक सकता। उस समय आपको जाना ही पड़ेगा। और यदि आप परमेश्वर कबीर जी की शरण में इस दास के माध्यम से आ जाओगे, परमात्मा उसको भगा देगा, छोड़ो अब ये मेरा बच्चा है, तुम इसमें कुछ नहीं मानते।
एक आपने बहुत से भक्तों के अनुभव सुने हैं। जब यम के दूत आते हैं, एक भक्त कह रहा था जी मैं सौपन सोच रहा था रात में मेरी मृत्यु होगी। दो, दो तीन चार मैंने दिखाई दिए काले काले से, वो कहने लगे आजा मेरे साथ। दो थे वो और हमारे साथ चल, मैं उनके साथ चल पड़ा। अभी क्या बात है, चलो कहाँ चलेंगे। बहुत ऊंचे ले गए मेरे को। फिर मुझे, मैं, मुझे, मैंने पूछा भाई कहाँ ले जा रहे हो? कि तेरी धर्मराज के पास ले जाएंगे तुझे, और फिर क्या करोगे? फिर जैसा उनका आदेश होगा वैसा ही करेंगे, नरक में डालना होगा नरक में डाल देंगे, और गधा कुत्ता बनाना होगा तो वहां भेज देंगे। तो उसने सोचा मैं मर गया क्या? कहने लगा हाँ मर लिया तू। तो अभी मैंने तो नाम ले रखा है, मैं तो कबीर साहब का शिष्य हूँ। गुरुजी हमें बताते रहते हैं कि काल के दूत तुम ले, ले जा नहीं सकते, तुम कैसे लाए मेरे को, मैं नहीं जाता। कहना मैं वहीं खड़ा हो गया और निकट जा लिए थे धर्मराज के दरबार के बाहर खड़े। ने बोला ना जाओ अंदर। उन गेला मैं गुट्टम गुट्टा झगड़ा होगा दोनों के साथ। तो उसने एक कहने लगा भाई पहले पूछता फाइनल कर ले कि हम इसके खाम का खस्से जावें, एक बार जा वेरीफाई करके आ दूँ। वो उसके मेरे पास एक रह गया, एक अंदर गया और उसने जाकर पूछा जी ऐसे ऐसे एक व्यक्ति को लाए हैं जैसा आपका आदेश हुआ था, और वो कहता मैं तो नाम ले रखा है और कबीर भगवान से परमात्मा का। कहते हैं वो बैठा था दाढ़ी सी वाला बड़ा सा आदमी, नु दिखा बोला मेरे को झांकी में गए। उसने उठा के देखी भाई घनी उलट सुलट करके ने बोला अरे कित लिया इसने, मन ने भी मरवाओगे तुम, छोड़ के आओ इसको तो वापस। तो वहीं से पटक दिया वापस, इतना ऊंचा पटक दिया बेरे मन जैसे, और मेरी घीघी बंदरी वापस आया एकदम उठा। तो काफी देर तक मेरा शरीर सथिल था, हिल टुल नहीं रहा था, पसीना शरीर में आ रहा। तब यदि ये घटना ना घटती और मैं ठीक ठाक उठ ले जाता तो शायद मैं इसको केवल सौपन मानकर भूल जाता। अब उसके बाद मेरी और ज्यादा लगन बन गई भगवान में। तो यहाँ गरीबदास जी कहते हैं जब फुरमान धनी का आवे को रख घर जाने नो, जा सतगुरु का शरणा लीजै जो मेटे जम तलबाणे नु। जो जम का तलबाना यानी जो आदेश आता उसको कैंसिल कर दे, भाग जाओ, ये मेरा संत मेरा भक्त है, मेरी मर्जी से ये यहाँ से जाएगा। कहते हैं ऐसे सतगुरु की शरणा लो। और वो सतगुरु वो संत उस परमात्मा की कृपा से दास रामपाल दास के पास वो मंत्र वो शक्ति है भगवान की दी हुई।
अब आगे क्या बताते हैं, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम फिरदा दाने दाने नु, और सर्व कला सतगुरु साहेब की हरि आए हरि आने नु। एक भक्त कह रहा था जी अभी मुझे अब दास तो पता नहीं कितने भक्तों से मिलता है, उनकी प्रार्थना होती है। दास तो एक नौकर है, पीएन है उस परम पिता का, कबीर भगवान का। आपकी अर्जी आती है, दास का काम उसकी मेज पर रख देना है। किसकी सुनाई होती है किसकी ना होती है वो वो जाने। तो दास ने उस एक भक्त ने कहा जी मैं विदेश जाना चाहता हूँ, अमेरिका का वीजा चाहता हूँ और बन नहीं रहा, मैंने सारे प्रयत्न कर लिए। मैंने कहा बेटा विश्वास करेगा तो यहीं तरफ अमेरिका बना देंगे। तो उसका वो काम बनया नहीं, इसलिए या जैसा भी वो रह गया नहीं गया। अब दो महीने पहले वो कह रहा था जी जो आपने वचन बोले थे आज मेरा यही अमेरिका बन गया, सारे सुख हो गए। और जो प्लाट था एक वो किसी ने दबा रखा था वो भी मिल गया, काफी कीमती था। तो यहाँ परमात्मा गरीबदास जी कह रहे हैं वो पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण फिरदा दाने दाने नो, और सर्व कला सतगुरु साहिब की हरियाई हरियाणे नो, सारे सुख देगा तुम्हें, मोक्ष देगा। मैं तो दे दी है बाल मैं गूंगे नो, मैं तो दे दिए बाल मैं गूंगे नो। जा बालम दी मैं बल बल जावा जो दान लगावे ऊंगे नो। छाड़ा मूल फूल क्या तोड़े कहाँ चढ़ावे सुंगे नो। दूध गऊ दा बच्छा पी गया फिर क्या कढ़ावे चूंगे नो। या तन देही विनस जात है बहुर आनियो भूंगे नो। या तन देही हाथ न आवे कहा करेगा रूंगे नो। नग नारायण भूल रहा है कहा परखे मोती मूंगे नो। गरीब दास यो शाखा सुख है बीज न बोया ढूंगे नो। अब ये बिल्कुल हरियाणवी लैंग्वेज में ये शब्द है गरीबदास जी का कि मैं तो दे दी बालम गूंगे नू, यानी इसको जब सही मतलब की बात होती है तो ये साथ नहीं देता, वो बकवास करें जागा, बटपट बोलें जा और मंत्र करें तो पता नहीं कहाँ कहाँ घूमने लग जाएगा। इस मन के बारे में कहा है। फिर क्या बताते हैं।
कि जा बालम दी बलबल जावा जो ध्यान लगावे ऊँगे नु, यानी उस जब आपका मन इतना सद जाएगा, सीधा हो जाएगा कि संसारिक झंझटों को और अनुपासना को छोड़कर और परमात्मा की तरफ, यानी ऊँगे को, इंघे और ऊँगे, इधर उधर, इधर यहाँ काल के लोक में और ऊँगे ने उधर को सतलोक में, कहते उस समय इस मन को आप उस, उस मन की मैं बलिहारी जाऊं जो उस परमात्मा की तरफ ऊँगे को ध्यान लगाता है। और गरीब दास यूं शाखा सुख बीज न बोया ढूंगे नु, ढूंगे माने गहरा बीज न बोने वाला, यानी ऊपरले मन ते जो भक्ति करता है वह कामयाब नहीं होगी जब तक हृदय में कसक बना, कसक बना के और सच्चे दिल से भक्ति नहीं करोगे तो वो तुम जो गहरा बीज बो रहे हैं उनका बीज अच्छा उगता है, और जो ऊपरे डाला वो बीज सूख जाता है, वो नष्ट हो जाता है। तो यहाँ कहते हैं गरीब दास यूं शाखा सूखे बीज ना बोया ढूंगे नु। पुणात्माओं, सौभाग्य आपका कि आपको ये अनमोल वचन सुनने को मिल रहे हैं। ये काम कहते हैं समझा है तो सिर धर पाऊं और बहोर नहीं रे ऐसा दाव। सुखदेव ने चौरासी भुगती बना पजावे खरवो, और तेरी क्या बुनियाद पराणी तो पेंडा पंथ पकड़वो। कहते हैं सुखदेव जैसे ऋषि ने साधनाएं भी की, फिर भी यहीं भटकते रहे। और तेरी क्या बुनियाद प्राणी, छोटी मोटी साधना अनुपासना करके आप मोक्ष चाहते हो तो पेंडा पंथ पकड़वो। कौन सा पंथ, कौन सा मार्ग? जो सतगुरु ज्ञान देता है उसको ग्रहण करो। अपने आत्माओं, परमात्मा की महिमा को समझने के लिए आपको थोड़ा सा समय की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि जब तक हम समय नहीं निकालेंगे तो कुछ भी काम नहीं कर सकते। आप बच्चों को शिक्षा के लिए भेजते हो, पंद्रह बीस बाईस वर्ष तक बच्चे को फ्री छोड़ देते हो, बेटा या बेटी को, और पैसा भी लगाते हो। किस लिए? क्योंकि आप परिचित हो इस बात से कि लड़का लड़की शिक्षित हो गया तो इसका रोजी रोटी ठीक मिल जाएगी, अच्छी बात है। और इसी प्रकार जब आपको इस बात का ज्ञान होगा कि मनुष्य जीवन किस लिए प्राप्त हुआ है, इसका मूल उद्देश्य क्या है, तो आप फिर इतना ही जोर, इतना ही समय और समर्पण इस साइड में होगे। और उधर जैसे लड़के पढ़ गए खूब, M A B A P H D C A कर लिया, और नौकरी कौन सी सबको मिलेगी, और फिर भी हम पढ़ा के छोड़ दिए बच्चों को।
तो कहने का भाव यह कि उसमें हानि भी हो सकती है, और फिर भी इतना हम प्रयत्न कर रहे हैं तो इसमें हानि हो ही नहीं सकती। लड़का लगो चाहे लड़की भक्ति मार्ग पर, सारे ठाठ भगवान करेगा, या जो रोटी भी देगा और उसकी रक्षा भी करेगा और मोक्ष भी मिलेगा, सदा के लिए सुख भी होगा। अब जैसे ये दास देख रहा है, छोटे छोटे बच्चों को लेकर के माताएं यहाँ पर पहुंच रही हैं इतनी गर्मी और सर्दी के अंदर, और कितनी कितनी दूर से आते हैं। ट्रेन के अंदर कितनी भीड़ होती है, सारा सात दो दो दिन लग जाते हैं, दूर से आने वालों के चौबीस पच्चीस घंटे लग जाते हैं, बीस बीस घंटे लग जाते हैं। तो ये क्यों आ रहे हैं? जैसे किसान खासकर हरियाणा क्षेत्र में हम देखा करते थे, हमारे पिताजी और अन्य गांव के लोग रात्रि के समय, जैसे आज कितनी सर्दी है, जनवरी में कितनी सर्दी होती है, और खेत में किसान का नहर से पानी का नंबर आ जाता है रात के बारह बजे, जनवरी का महीना, और शीत लहर चल रही होती है। अब हम तो कमरे बंद करके खिड़की द्वार सारे रजाई ओढ़ के सोना पड़ता है कि ठंड ना लग जा, और किसान एक कंबल खेस ओढ़ के और खेत में पहुंच जाता रात के बारह बजे उसी शीत लहर में। वो बिल्कुल आलस नहीं करता। और जब उसके नंबर आता है नहर से पानी लगाने का, उस कंबल खेस को भी उतार के नीचे रख देता साइड में, और जल के अंदर घुटनों पानी में बढ़कर कस्सी से वो पानी बंद करता है। अब वो किस लिए कर रहा है ऐसा काम, उसको मालूम है कि यदि आज मैं पानी सिंचाई करने नहीं गया और मेरा नंबर कट जाएगा, फिर ये नंबर मिलेगा नहीं, इतने मेरी फसल सूख जाएगी और मेरे बच्चे भूखे मर जाएंगे, मैं निर्धन हो जाऊंगा। क्योंकि किसान उस प्रोसेस से, उस प्रोसीजर से पूर्ण परिचित है, इसलिए वो ना ये देखता तेरा नमूनिया हो जाएगा, रात के समय ये भी नहीं देखता कोई सांप काट जाएगा, नहीं, वो काम करके छोड़ दे तो सफल हो गया। इसी प्रकार यहाँ वही आ सकते हैं जो उस किसान की तरह इतने प्रभावित हो चुके हैं और संतोष हो चुका है और उनको पूरा ज्ञान हो चुका है कि यो काम तब करना ही पड़ेगा, चाहे मरे चाहे जीवे। पर भगवान के भगत मरा नहीं करते, जिया करते हैं और सदा सुख मिला करते हैं।
इसलिए कहा है कि ये संसार समझदा नहीं, कहंदा श्याम दोपहरे नू, गरीब दासी वक्त जाते रोगे इस पहरे नू। समझा है तो सिर धर पाओ और बहोर नहीं रह सकता। अपने भाई बहनों को भी समझाओ, सारे संसार में ज्ञान फैलाओ, सारा विश्व सुखी होगा, सबको मोक्ष मिलेगा। ये वो टाइम आ गया है। परमपिता परमात्मा पूर्ण ब्रह्म सारी सृष्टि के रचनहार कुल मालिक कबीर परमेश्वर जी, अल्लाहु अकबर, great God, complete God Kabir Parmeshwar ji की असीम रजा से आप पुण्यात्माएं सत्संग सुनने के लिए उपस्थित हुए। मानव जीवन का मिलना अति दुर्लभ है। पुण्यात्माओं, आध्यात्मिक ज्ञानहीनता के कारण हम अपने मानव शरीर को, इस मानव जीवन को संसारिक कार्यों में ही नष्ट कर जाते हैं, जबकि इस मानव शरीर का एक विशेष कार्य परमात्मा ने बताया आकर के कि मनुष्य जीवन केवल परमात्मा की भक्ति के लिए प्राप्त हुआ है। यदि आप जी परमात्मा की भक्ति करते रहोगे तो आपके संसारिक कार्य भी उस गॉड पावर से, परमात्मा की शक्ति से आसानी से होते रहेंगे और आप अपने सारा जीवन में नहीं कर सकते, परमात्मा चंद ही वर्षों में कर देता है। चाहे पृथ्वी का राजा हो, कितना धनी व्यक्ति हो, जब वो अपने प्रयत्न से थक लेता है और जहाँ भी कोशिश करता है उसको उल्टा ही पड़ता है, तब वो भी परमात्मा से ही अर्ज करता है। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं, यदि आप जी पहले ही मेरे से संबंधित हो जाओगे, मेरी पावर का कनेक्शन आपको मिल जाएगा, तो आपको फिर सदा वो सुख मिलता ही रहेगा जो परमात्मा देता है। जब हम दुखी होते हैं, परमात्मा की खोज करते हैं। आत्मा को ये पूरा ज्ञान है कि जो सुख भगवान दे सकता है वो इंसान नहीं दे सकता, चाहे राष्ट्रपति से भी आप मेल कर लो, उसकी भी असमर्थता होती है।
लेकिन परमात्मा की डिक्शनरी में, परमात्मा के शब्दकोश में असंभव शब्द नहीं है। इसलिए उस परमेश्वर ने आके स्वयं ही यथार्थ ज्ञान बताया है, क्योंकि जब तक भगवान आकर स्वयं ज्ञान नहीं देते तब तक इस काल भगवान के द्वारा भ्रमित संत, साधु, फकीर, ब्राह्मण, मुल्ला, काजी, ये जो भी जिस धर्म का प्रवक्ता है, वो काल प्रेरणा से और अज्ञानता के कारण वो इस काल भगवान की ही महिमा बताता है, जो ना सुख दे सकता है, केवल दुख ही दे सकता है। यदि कोई व्यक्ति आम की महिमा बता के और बबूल का बीज दे देता है कीकर का, वो गुण तो गा रहा है आम के कि शीतल छाया होती है, कांटे रहित होता है, मीठे फल लगते हैं। आम के गुणों में तो ऐसा ही लिखा है, लेकिन बीज बबूल का बो देने से, बीज देने से वो उसको कांटे ही प्राप्त होते हैं, आम नहीं प्राप्त हो सकते। ठीक इसी प्रकार जितने भी परमात्मा से अपरिचित ऋषि, महर्षि, ब्राह्मण, गुरु, मुल्ला, काजी, पीर हुए हैं, वो चले तो थे आम की खोज में, लेकिन काल प्रेरणा से प्रेरित ये अन्य ऋषि महर्षि मिल जाने से उन्होंने बबूल बोली, किकर बीज ली आम के धोखे में। तो पुण्यात्मा वो किकर इतनी बीज दी कि इस दास के लिए उन सब को ही साफ करना कठिन हो रहा है। अब हमें उस आम की महिमा का पता चला। अन्य संतों ने जो जानकारी दी, उनका इतिहास, उनका अनुभव, उनके प्रवचन सुने और पढ़े तो पता चला कि वो गुण तो गाते आम का और बीज बो रखा है बबूल का, तो उनके अनुयायियों को सुख हो ही नहीं सकता। वो पूर्ण परमात्मा की महिमा, सत्य पुरुष, अमर पुरुष, अकाल मूर्त की महिमा सुनाते हैं,
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji महाराज जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
सर नमस्कार।
नमस्कार जी।
सर क्या नाम है आपका?
नाहर सिंह चौहान है जी।
नाहर सिंह जी, कहाँ से आए हैं आप?
मैं होशियारपुर पंजाब से आया हूँ जी।
सर संत रामपाल जी महाराज से कब जुड़े आप?
मैं चौदह सात तेरह को जुड़ा हूँ जी।
सर संत रामपाल जी महाराज से जुड़ने के पीछे क्या कारण था?
कारण ये था, परमात्मा की खोजी थे और संत की तलाश थी जो पूर्ण संत हो।
सर संत रामपाल जी महाराज से जुड़ने से पहले आपने कोई गुरु बनाया था?
हाँ जी हाँ, सच्चे सौदे से जुड़े हुए थे। सच्चे सौदे में हमने पाँच से नाम ले रखा था, आठ साल भक्ति करी थी वहाँ, और भंगीदास का प्रसाद भी मिला था, जो मैं सत्संग करता था, भजन करता था। बाकी आत्मा संतुष्ट नहीं थी, भूत प्रेत बाधा था, वो कटती नहीं थी। ना कटने के कारण हम बहुत दुखी परेशान थे। मैं थी, मेरी पत्नी थी, हम लोग बहुत परेशान थे। परेशान होने के कारण सर जी वहाँ पे हमारा कोई सुविधा साधन नहीं मिला।
सर जैसा कि आपने बताया कि पहले भी आपने गुरु बना रखा था और आप भजन मंडली में भी शामिल थे, भजन करते थे, उसके बावजूद भी आपको भूत प्रेत की बाधा से निजात नहीं मिली। आखिर ये समस्या आपकी कैसे दूर हुई?
ये संत रामपाल जी के शरण में गए, जब हमने नाम भजन लिया, जाते ही नाम भजन लेने से ही हमारे ये दुख दूर हो गए।
कैसे पता चला आपको संत रामपाल जी महाराज के बारे में?
ये साधना टीवी पे प्रोग्राम आ रहा था जो सात चालीस पे चलती है, तो साधना टीवी पे चलने के कारण हमारे को ये पता चला कि कौन ब्रह्मा का पिता है, कौन विष्णु का माता, शंकर का दादा कौन है, हमको दे बता। परमात्मा ने कहा तीन देव की जो करते भक्ति, इनके खोकते न होए मुक्ति। इन सभी बातों को देखने से अक्षर रूपी एक पेड़ है, निरंजन वा की डार, तीनों देवा शाखा, ये पात रूप संसार। इस बात को जब समझ आया, आत्मा रो पड़ी। हमने कहा परमात्मा तो यहाँ है।
सर हम आपसे जानना चाहते हैं कि आपको संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद क्या-क्या लाभ मिले?
जो सबसे बड़ा मेरे को लाभ हुआ वो ये हुआ है इस टाइम, जो मेरे शरीर के अंदर जो भूत प्रेत की जो बाधा थी वो बहुत ज़बरदस्त थी। उससे मैं इतना दुखी होता था कि मेरी शरीर, मेरा दिमाग, मेरा कोई काम नहीं करता था। उस भाई ने मेरे घर, मेरे परिवार, मेरा कारोबार सब बंधन कर दिया था। उस बंधन से मेरे कोई कारोबार नहीं चलते थे, तो इतना परेशान होता था जिसकी कोई अंत नहीं। ऊपर से मैं नशा पान बहुत करता था, जैसे बीड़ी, सिगरेट, गुटखा, तमाकू। जब मैं नशा करता था फिर मैं लड़ाई झगड़ा करता था, फिर मैं मारपीट करता था, बुरी तरीके से मैं नशा करता था। और नशा करने के बाद मैं किसी से डरता नहीं था। जहाँ बने मार्केट हो, कारोबार हो, फैमिली हो, उनसे मेरी बहुत लड़ाई झगड़ा होती थी। इतना नशा करता था कि मैं अपने जीवन में मैं देखूं तो मैं एक तालाब के बराबर शराब पिया।
अगर दो चार हाथी खड़ा कर दिए जाए उसके मांस के बराबर मैंने मांस खाया। मैं बहुत नरक इंसान था, जितनी बड़ी मेरी जीवन नरक थी, मैं आज सोचता हूँ कि हे परमात्मा कि मैं कौन से नरक में भुगत रहा था। तो मेरी नशा छूट गई परमात्मा के शरण में आने से। भूत प्रेत जो बाधा था वो परिवार से दूर हो गई, मेरी पत्नी का दूर हो गया, मेरा दूर हो गया, हम दोनों जीव इससे बचे। अभी अभी मेरे को शरीर में बड़ी रोग थी, जो मेरे को एक पथरी हो गई थी और पथरी का रिपोर्ट आया। उस पथरी का रिपोर्ट आने से परमात्मा से मैंने प्रार्थना की। प्रार्थना करने के बाद परमात्मा से मैंने अर्जी की और अमृत जल पीने से ही मेरा पथरी एक बार में ही समाप्त हो गया। मेरे शरीर में यूरिया कसिट थी और भी बीमार थे, रीढ़ हड्डी में दर्द थी, सिर बहुत दर्द होता था, बहुत इन्फेक्शन था शरीर के अंदर। जो संत रामपाल जी हैं, मेरे मालिक, मेरे गुरु, मेरे भगवान, उन्होंने मुझ पर बड़ी अपार कृपा की है। इतना कृपा किया है मेरे पे कि मैं गिनवाऊं तो गिन नहीं सकता भाई।
सर, जो लोग आज संत रामपाल जी महाराज से जुड़ना चाहते हैं वो उनसे कैसे जुड़ सकते हैं?
वो टीवी चैनल जो चलती है उसके अंदर नीचे पीली पट्टी चलती है, उस पीली पट्टी पे सारा नंबर लिखा होता है। उस नंबर को पढ़ के उससे फ़ोन करके पता कर सकते हैं कि हम कहाँ से, अ, ये नामदान लें और क्या इसका सुविधा साधन है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सत साहिब जी।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।